हेलो एवरीवन, मैं हूं Dr Surabhi Solanki और आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूं कि इम्प्लांटेशन bleeding कितने दिन तक रहती है। जी हाँ, ये एक सवाल है जो कई सारे वीडियोस में मिस हो जाता है। काफ़ी कुछ आपको बताया जाता है कि इम्प्लांटेशन bleeding क्या होती है, इम्प्लांटेशन क्रैम्प्स क्या होते हैं, और साथ में ये भी बताया जाता है कि इसको पीरियड से कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, आपकी जो नॉर्मल पीरियड्स होते हैं और इम्प्लांटेशन bleeding में क्या अंतर होता है, ये भी आपको बताया जाता है अक्सर वीडियोस में। लेकिन जो एक पॉइंट जो छूट जाता है वो ये है कि इम्प्लांटेशन bleeding कितने दिन तक रहती है, तो वो भी आज इस वीडियो में आपको क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले हम बेसिक से ही स्टार्ट करते हैं कि आखिर इम्प्लांटेशन bleeding होती क्या है। देखिए क्या होता है, पहले इम्प्लांटेशन हमें समझना पड़ेगा कि ये इम्प्लांटेशन क्या होता है। एक्चुअली ये प्रेगनेंसी से जुड़ा ऐसा इंपॉर्टेंट एक प्रोसेस है जिसके बिना प्रेगनेंसी स्टार्ट होती ही नहीं है। जी हाँ, जब एक सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है और वहाँ पे स्पर्म्स का और एग के साथ एक फर्टिलाइजेशन होता है, फिर एम्ब्रियो फॉर्मेशन स्टार्ट होता है, तो वो एक्चुअली में प्रेगनेंसी नहीं होती है। इनफैक्ट उसके सिक्स डेज के बाद जब वो स्ट्रक्चर जो आ, उनके यूनियन से बना होता है एग और स्पर्म के, वो ट्रैवल करता हुआ फेलोपियन ट्यूब से यूट्रस में पहुंचता है। यूट्रस में भी दो तीन दिन के बाद वो जो यूट्राइन लाइनिंग होती है, यानी कि बच्चेदानी के अंदर की जो परत होती है, उससे चिपकना स्टार्ट होता है। तो उस चिपकने के प्रोसेस को इम्प्लांटेशन बोलते हैं। तो आपको ये क्लियर हो गया होगा कि इम्प्लांटेशन क्या होता है। अब एक्चुअल प्रेगनेंसी स्टार्ट ही तभी होती है जब इम्प्लांटेशन होता है। जी हाँ, इम्प्लांटेशन का मतलब कि अब आप प्रेग्नेंट हो गए हैं। तो इम्प्लांटेशन जिस वक्त होता है तो वो जो एम्ब्रियो आपके बच्चेदानी की परत के साथ चिपक रहा होता है, उसके अंदर एक तरीके से घुस रहा होता है, तो उस वहाँ पे जो ब्लड वेसल्स होते हैं उनमें थोड़ा वो थोड़े रप्चर होते हैं, थोड़े डैमेज होंगे ही उस प्रोसेस में, तो वहाँ पे थोड़ी बहुत bleeding होती है। उस bleeding को इम्प्लांटेशन bleeding बोला जाता है। तो ये तो इम्प्लांटेशन bleeding होती है। अब इम्प्लांटेशन bleeding एक्चुअली में अगर टेक्निकली देखें तो प्रेगनेंसी का पहला लक्षण या पहला सिम्टम भी यही होता है। अब एक और चीज़ जो आपको क्लियर होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि इम्प्लांटेशन bleeding हर महिला नोटिस करेगी, ऐसा नहीं होता है। कई महिलाएं इसको नोटिस नहीं करती हैं, कुछ महिलाएं नोटिस करती हैं। इनफैक्ट अगर मैं आपको सही बात बताऊं तो ज़्यादातर महिलाएं नोटिस नहीं करती हैं। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि आप अगर प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट करके चलें कि आपको इम्प्लांटेशन bleeding होगी ही, ऐसा भी पॉसिबल नहीं होता है। किसी को होती है, किसी को नहीं होती है, या एक्सपीरियंस या नोटिस नहीं कर पाते। तो ये तो इम्प्लांटेशन bleeding हुई। अब उस टाइम पे जब ये एम्ब्रियो आपकी यूट्राइन लाइनिंग से चिपक रहा होता है तो थोड़ी बहुत आपको अपने यूट्राइन रीजन में जो पेट का निचला हिस्सा है वहाँ पे थोड़ी बहुत क्रैम्पिंग भी महसूस हो सकती है। तो इस क्रैम्पिंग को इम्प्लांटेशन क्रैम्प्स बोला जाता है। तो ये तो हो गई इम्प्लांटेशन bleeding बेसिक नॉलेज की क्या होती है।
अब इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग और पीरियड्स की ब्लीडिंग में डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे? तो ये काफ़ी आसान होता है इसको डिफ्रेंशिएट करना, बहुत मुश्किल काम नहीं है। सबसे पहले तो इसकी टाइमिंग क्रूशियल होती है, क्योंकि जो आपकी इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग होती है जिस टाइम पे ये एम्ब्रियो चिपकता है आपकी यूट्राइन लाइनिंग से, वो जनरली जो आपके पीरियड की ड्यू डेट होती है उससे सेवन डेज पहले होता है। तो आपके पीरियड की ड्यू डेट से अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं, अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स कर रहे हैं प्रेगनेंसी के लिए, और किसी महीने ऐसा होता है कि आपकी प्रेगनेंसी की ड्यू डेट से करीब छः सात दिन पहले आपको थोड़ी ब्लीडिंग हो सकती है, तो मे बी वो इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग हो, ऐसा संभव है। ज़रूरी नहीं है हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ ऑफ कोर्स नहीं कहा जा सकता, क्योंकि प्रेगनेंसी किसी भी सिम्टम से कंफर्म नहीं होती है। प्रेगनेंसी हमेशा कंफर्म होगी जब आप मिस्ड पीरियड के सेवन डेज के बाद प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे, यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे, उसी से प्रेगनेंसी आपकी कंफर्म होती है। तो सिम्टम्स सिर्फ एक इंडिकेशन मात्र होते हैं, कोई श्योरिटी उससे नहीं होती है। तो एक तो अंतर जो पीरियड्स और इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग में होता है वो ये है टाइमिंग का। आपके ड्यू डेट पे जनरली आपके पीरियड्स आते हैं, जबकि उससे सेवन डेज पहले इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग होती है। दूसरा डिफरेंस जो होता है वो होता है अमाउंट का, ब्लीडिंग कितनी हो रही है। अब जो इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग होती है वो बहुत कम होती है, थोड़ी सी ब्लीडिंग होती है, जबकि आप अपने पीरियड्स जानते हैं कि धीरे धीरे करके ब्लड का फ्लो स्टार्ट होता है और अच्छा खासा फ्लो होता है, एक या दो पैड्स चेंज करने पड़ते हैं लेडीज़ को, तो वो आ, अपने जो नॉर्मल फ्लो होता है पीरियड्स का उसको पहचानती हैं, जो कि काफ़ी अच्छा खासा होता है। जबकि इम्प्लांटेशन में जो ब्लीडिंग होती है उसके लिए एज सच आपको बहुत ज़्यादा पैड्स की ज़रूरत पड़े, हो सकता है ज़रूरत ना भी पड़े, क्योंकि वो सिर्फ एक स्पॉटिंग टाइप की होती है, थोड़ी बहुत दाग धब्बे लगते हैं, इतनी कम अमाउंट की ब्लीडिंग होती है। अब जो चीज़ आज इस वीडियो में आपको मुझे क्लियर करनी है कि ये कितने दिन तक रहती है इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग। तो देखिए, वैसे तो हो सकता है कि थोड़ी बहुत स्पॉटिंग होके रह जाए, खाली थोड़े से दाग धब्बे आपको अपने स्टेन्स आप अपने कपड़ों में महसूस हो, इतना होके बंद हो सकती है। दूसरा, अगर ये ज़्यादा से ज़्यादा रहती भी है तो एक से तीन दिन तक ही रहती है, लेकिन ये आपके पीरियड्स की तरह नहीं होता है, कोई हैवी फ्लो या कुछ भी अच्छा खासा फ्लो इसमें नहीं होता है, सिर्फ दाग धब्बे ही लगते हैं और थोड़ी सी स्पॉटिंग, बहुत हल्की स्पॉटिंग होती है। ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिन तक की स्पॉटिंग रह सकती है। जबकि जो आपके पीरियड्स होते हैं वो जनरली ज़्यादातर महिलाओं के तीन से चार दिन से लेके एक हफ्ते तक भी कुछ महिलाओं के होते हैं। हालांकि एक हफ्ते होना थोड़ा ज़्यादा होता है, लेकिन पाँच छः दिन या चार पाँच दिन ज़्यादातर महिलाओं के पीरियड्स रहते हैं। तो ये ड्यूरेशन का भी अंतर होता है। तो इस तरीके से इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग को हम जो नॉर्मल पीरियड्स होते हैं उनसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। और जिस सवाल से हमने ये वीडियो स्टार्ट किया था कि इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग कितने दिन तक रहती है, उसका जवाब यही है कि इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग अगर आप महसूस भी करेंगे तो एक से तीन दिन से ज़्यादा नहीं रहती है, जबकि जो आपके नॉर्मल पीरियड्स होते हैं वो फोर टू सेवन डेज तक भी लास्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से होपफुली आज ये वीडियो देखने के बाद आप आराम से इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग और जो नॉर्मल पीरियड्स होते हैं उनमें अंतर कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ वो जो नोटिफिकेशन बेल है ऑल के ऑप्शन के साथ उसको भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली प्रेगनेंसी से रिलेटेड यूजफुल वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहे और आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं तो आप बिल्कुल इंस्टा पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इंस्टा पे जनरली अपनी पर्सनल पिक्स, फैमिली की पिक्स वगैरह शेयर करती हूँ, प्रेगनेंसी से रिलेटेड कोई कंटेंट नहीं होता है, फिर भी अगर आपको इंटरेस्ट हो तो आप बिल्कुल इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।